नमस्कार, स्वागत है आपका Doctor Saheb में और मैं हूं आपके साथ सौम्या राठी। Doctor Saheb के एपिसोड में आज हम एक गंभीर लेकिन बेहद आम समस्या के बारे में बात करने वाले हैं। कई बार लोगों को ये दिक्कत आती है कि खाना खाते ही पेट में दर्द होने लगता है। वो दर्द अचानक शुरू होता है, अचानक ख़त्म भी हो जाता है। लेकिन अगर ऐसा बार बार हो तो इसका क्या कारण है और डॉक्टर से मुलाकात करने की ज़रूरत कब है, आज ये सब कुछ समझेंगे। और इस बारे में जानकारी देने के लिए आज हमारे साथ मौजूद हैं Dr. Awanish Kumar, जो कि बिहार के सबसे जाने माने पेट, आंत और लिवर से जुड़े रोगों के विशेषज्ञों में से एक हैं। सबसे पहले Doctor Saheb नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
Thank you.
Doctor Saheb, कई बार लोगों को ये समस्या आती है कि पेट में अचानक दर्द शुरू होता है, लेकिन हमेशा खाने के बाद यह दर्द अचानक उठता है और अचानक शांत भी हो जाता है। तो ऐसे दर्द को इमीडिएट अटेंशन की ज़रूरत कब है, डॉक्टर से कब मिले, कब इसे हल्के में लें?
देखिए, पेट में दर्द होना बहुत कॉमन समस्या है। कई बार वो छोटी-मोटी कारणों से आती है और कई बार बहुत सीवियर प्रॉब्लम्स के साथ आती है। अगर खाने के बाद पेट में दर्द हो रहा हो तो दो तीन चार कारण ऐसे हैं जिन पे आपको हमेशा ध्यान देना चाहिए और इस चीज़ पर कभी भी इसको इग्नोर नहीं करना चाहिए। पहला कारण पेट में अल्सर की समस्या हो सकती है। कभी भी खाना खाएंगे पेट में अल्सर हो सक अगर अल्सर होगा तो दर्द बढ़ सकता है और जलन आ सकती है। अगर दर्द बहुत ज़्यादा हो, यूजुअली एपिगैस्ट्रिक एरिया जो पेट का और छाती के बीच का एरिया होता है, वहाँ पे इस तरह का दर्द होता है, उसके साथ जलन की समस्या आ सकती है। अगर ऐसा होता है तो आप इमीडिएटली डॉक्टर से मिलना चाहिए। उसके साथ उल्टी की समस्या भी आ सकती है। दूसरा कारण होता है स्टोन की समस्या। अगर गॉल ब्लैडर में स्टोन हो या पैन पित्त की नली में स्टोन हो तो उसकी वजह से भी कई बार कभी भी खाना खाने के बाद हमेशा दर्द हो सकता है। और ये दर्द भी यूजुअली पेट के दाहिने हिस्से में ऊपर की तरफ या फिर पीछे पीठ की तरफ भी जा सकता है। ये दर्द बहुत ज़्यादा सीवियर होता है और इसके साथ उल्टी की समस्या होना, कुछ भी खाने पर पेट में दर्द बढ़ जाना, ये रेगुलर हो सकता है। नज़रअंदाज ना करें, जितना जल्दी हो सके डॉक्टर से मिलें, अल्ट्रासाउंड कराएं, कुछ और ज़रूरी जांच होती हैं वो होगा और उससे पता चलेगा कि आपके पेट में स्टोन है कि नहीं। अगर नहीं है तो उसके क्या कारण है, फर्दर इवेल्युएट किए जाएंगे। तीसरा कारण होता है एक्यूट पैनक्रेटाइटिस, एक बीमारी होती है जिसमें आप कुछ भी खाएंगे तुरंत पेट में दर्द चालू हो जाएगा, उल्टियाँ चालू हो जाएंगी, पेट फूल जाएगा, हवा पास होना बंद हो गया, लैट्रिन होना बंद हो गया, इस तरह की दिक्कत हो जाती है। एक्यूट पैनक्रेटाइटिस एक जानलेवा बीमारी है, इसको बिल्कुल भी इग्नोर ना करें। जैसे ही दर्द होता है इमीडिएटली हॉस्पिटलाइजेशन की ज़रूरत होती है। इसमें खाना पीना मुंह से सब कुछ बंद करना पड़ता है, पानी चलता है और जैसे जैसे दर्द आपका आराम होगा वैसे वैसे फिर मुंह से खाना पीना चालू किया जाता है। तो एक्यूट पैनक्रेटाइटिस सबसे खतरनाक बीमारियों में से एक आती है। तीसरा का, चौथा कारण हो सकता है गैस की समस्या है, उसके लिए बहुत ज़्यादा परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। अगर ये समस्या लंबे समय तक परसिस्ट करती है, उसके दर्द लगातार एक दो घंटे या दिन भर होते रहता है, तो आपको डॉक्टर से मिलने की ज़रूरत है। अगर ये समस्या एक दो मिनट के लिए होती है, दस मिनट के लिए होती है और अपने आप ख़त्म हो जाती है, तो बहुत परेशान नहीं होना है, घरेलू उपचार से उसका इलाज संभव है। जो आगे की समस्या, एक, एक और कारण हो सकता है जो इंटेस्टाइन में, आंतों में कहीं रुकावट की वजह से भी पेट में दर्द हो सकता है खाने के बाद। अगर आंत में रुकावट है किसी भी वजह से, वो इन्फेक्शन की वजह से भी हो सकता है या कोई गांठ बन रही हो उसकी वजह से हो सकता है। टीबी की समस्या में भी इस तरह की दिक्कत आती है, जहां आप कुछ भी खाएंगे पेट फूल जाएगा, पेट में दर्द चालू हो जाएगा, उल्टियाँ हो जाएंगी। अगर इस तरह की समस्या आपको रेगुलर हो रही है तो इमीडिएटली डॉक्टर से मिलें, अपना जांच कराएं, इलाज कराएं। टीबी और कोई भी समस्या जो आंत में रुकावट कर सकती है उसका इलाज संभव है और वो ठीक हो सकता है।
उम्मीद करती हूँ कि Doctor Saheb ने जो सारी बातें बताई हैं आपने उन्हें ठीक तरीके से सुना और समझा होगा। इसी के साथ जल्द मुलाकात होगी अगले एपिसोड में। तब तक के लिए अगर वीडियो को फेसबुक पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक करें, यूट्यूब पर देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। कमेंट सेक्शन या मेल बॉक्स के माध्यम से आप बता सकते हैं कि Doctor Saheb से आपके और क्या सवाल है। धन्यवाद।